ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, सोमवार का आज मैं एक ऐसा उपाय बताऊंगा जिसके करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी और यह उपाय बेहद ही साधारण सा उपाय है। भगवान शिव प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करेंगे। सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति भगवान शिव का पूजन करते हैं उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। पुत्र, धन, सम्मान, नौकरी में प्रमोशन, घर में खुशहाली, हर प्रकार की इच्छा पूरी होती है। सोमवार के दिन सुबह स्नान करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है। उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ देना है। सूर्य देव को अर्घ देने के बाद में आपको अपनी मनोकामना बोलते हुए एक आटे का दीपक तैयार करना है। अपनी मनोकामना बोलते हुए एक आटे का दीपक आपको तैयार करना है चौमुखी। उस आटे के दीपक में आपको थोड़े से चावल डाल देने हैं। उस आटे के दीपक में आपको थोड़े से चावल डाल देने हैं और थोड़ा सा आपको गुड़ डाल देना है और उसमें गाय का घी भर देना है। चौमुखी दीपक आपको तैयार करना है। वही आपको एक लोटे में थोड़े से समी पत्र डाल दें। समी पत्र ना मिले तो आप आग के पुष्प डाल दें, उसमें थोड़ी सी भस्म डाल दें। भस्म मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो आप गंगा जल जरूर डालें, उसे सादा पानी से भर लें। उसके बाद में थोड़ी सी केसर उसके अंदर आपको ज़रूर डालनी है। केसर डालने के बाद में थोड़े से चावल डाल देने हैं उसके अंदर। अब आपको भगवान शिव जी के सामने जाना है। भगवान शिव जी के सामने जाना है और सबसे पहले आपको भगवान शिव जी को नमस्कार करना है। उसके बाद में आपको भगवान शिव जी का अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव जी का उस लोटे के जल से अभिषेक करेंगे जो लोटा आप लेके गए हैं। सारा सामान आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है। उसके बाद में भगवान शिव जी के सामने आप दीपक जला देंगे। दीपक जला करके ओम नमः शिवाय मंत्र का वहीं बैठ करके आपको जाप करना है। यह उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। यह साधारण सा उपाय है, आपको जरूर करना है। इस उपाय के करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा। आपके मन में जो भी कामना है वह मनोकामना आपकी अवश्य पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय कमेंट में जरूर लिखें।